Hey everyone, welcome to CLAT point and let's start आज का हमारा the Hindu news discussion. काफी कुछ है पढ़ने के लिए, काफी कुछ है सीखने के लिए। बिना समय गवाए आगे बढ़ते हैं, शुरू करते हैं हमारे आज के सेशन को। देखिए आगे बढ़े उससे पहले CLAT यूजी 2024 के लिए CLAT point का एवेंजर बैच शुरू हो चुका है। Batch number eight upcoming Monday से शुरू होगा। तो if anyone is interested, इस कोर्स की डिटेल जो है हमारे ऐप से चेक कर सकते हैं। अगर आप CLAT 2025 की तैयारी कर रहे हैं then you can go for our Vijetha batch. If you are preparing for NLSAT then our Prarambh batch is there, and for CLAT PG there is Achievers batch. तो ये सारी चीज़ों की जानकारी जो है ना आपको हमारी एप्लीकेशन से मिल जाएगी। Just download our application, go through with the demo classes, and अगर आपको सही लगता है then you can enroll also. ठीक है, चलिए कॉन्टैक्ट नंबर भी है टीम का, अगर आपको जैसे कोई डाउट होता है या कोई और जानकारी चाहिए तो feel free to call us, we will help you out. यहाँ पे देखिए पहली न्यूज़ जो है वो Karnataka से आई है। क्या आई है देख लेते हैं। सबसे पहले देखो यहाँ पे लिखा हुआ है Karnataka government set to give cash in lieu of free rice from July 1। आपने कुछ दिन पहले एक न्यूज़ पढ़ी थी कि Karnataka govt जो है ना वो rice प्रिक्योर नहीं कर पा रही है, मतलब उतना rice ला ही नहीं पा रही है जितना उसको डिस्ट्रीब्यूट करना है। तो उसका उन्होंने अल्टरनेट क्या निकाला कि 5 किलो rice उन्होंने कहा था कि हम देंगे, तो उसके जगह पे हम one seventy rupees rupees per month दे देंगे। ठीक है, यहाँ पे देखो लिखा हुआ है per person every month from July 1। ठीक है, उस स्कीम का मतलब इन्होंने अल्टरनेट निकाल दिया कि भाई अगर उस लेवल पे rice अवेलेबल नहीं है, हम नहीं दे प्रोक्योर करके दे पा रहे हैं, तो उसके जगह पे हम वन सेवेंटी रुपीज दे देते हैं। तो इसीलिए न्यूज में है। इस स्कीम का इनके तरफ से नाम क्या था, अन्न भाग्य योजना। ये सब पढ़ा हुआ है हमने, बस अभी इसमें एक नई अपडेट थी तो इसीलिए इसको यहाँ पे कवर करने की सोची थी। ठीक है, इसके बाद देखो अगला आर्टिकल जो है वो है कि scheme get central government green light. कौन सी scheme, just give me a second. हाँ, यहां पे देखिए cabinet committee on economic affairs ने अप्रूव कर दिया है PM PRANAM स्कीम, स्कीम को। PM PRANAM पहले तो फुल फॉर्म ही समझ लेते हैं। PRANAM का फुल फॉर्म क्या है, promotion of alternate nutrients for agriculture management Yojana scheme. इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है इस पर्टिकुलर स्कीम का, देखो केमिकल फर्टिलाइजर्स ना बहुत ज़्यादा यूज होते हैं आ, किसानों के द्वारा, बहुत ज़्यादा किसान इसको यूज करते हैं इन एग्रीकल्चर। तो बस उसी का यूज कम करने के लिए कोशिश यह है कि एग्रीकल्चर में केमिकल फर्टिलाइजर्स के जगह पे आपका बायोडिग्रेडेबल जो फर्टिलाइजर्स होते हैं, बायो फर्टिलाइजर्स होते हैं, ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर्स होते हैं, तो किसान उसके तरफ शिफ्ट करें। तब उसमें वो क्या करेंगे, सब्सिडी प्रोवाइड करेंगे, इस तरीके की चीजें करेंगे। तो वो यहाँ पे ये न्यूज़ है, स्कीम का नाम मैंने आपको बता दिया है। इसके बाद देखो Kerala की न्यूज़ है, increasing stray dogs attack a violation of child right.
देखो Stray डॉग्स का मीनियंस जो अभी आप काफी सारे स्टेट्स में देख रहे हो, सिर्फ Kerala में नहीं। हमने कुछ दिन पहले एक वीडियो देखी थी दिल्ली के अंदर कि एक बच्चे को कैसे घायल कर दिया था Stray डॉग्स ने। फिर हमने Karnataka में ये चीज़ देखी थी, Kerala में काफ़ी सारे ऐसे इंसिडेंट देखने को मिल रहे हैं। तो Kerala में क्या हुआ, Kerala के अंदर State Commission for Protection of Child Right जो है वो सुप्रीम कोर्ट पहुंच गई है। उनका ये कहना है कि Stray डॉग्स जो हैं, जो बच्चों को नुकसान पहुंचा रहे हैं, ये कहीं ना कहीं बच्चों के सेफ्टी के लिए खतरा है और इसके ऊपर आप कोई ना कोई एक्शन लीजिए, ऐसा यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट से गुहार है। किसकी? Kerala State Commission for Protection of Child Rights. ठीक है, चलिए बढ़ लेते हैं इससे भी आगे। यहाँ पे देखिए एक आर्टिकल आया हुआ है एडिटोरियल में, हम लोगों ने ऑलरेडी बहुत बार डिस्कस किया हुआ है, आप चाहो तो इसको बस पढ़ सकते हो। Delhi government versus central government जो अभी पंगा चल रहा है ना, उसी के ऊपर ये पूरा आर्टिकल है। ठीक है, काफी सारे एस्पेक्ट लिखे हुए हैं और देखो सिर्फ एक दो चीजों पे नहीं, जैसा आपको याद होगा मेयर इलेक्शन था वहां पे हुआ, फिर अपॉइंटमेंट ऑफ एग्जीक्यूटिव्स पे हुआ, ये अभी रिसेंट मैं आपको बता रहा हूँ, इससे पहले ना जाने कितने इंसिडेंट होते रहते हैं। अभी वो एक्साइज पॉलिसी वाला पूरा मामला था, उस पे ही आप देख लो। तो मतलब और गवर्नर वर्सेस सीएम के डिसीजंस पे तो चलता ही रहता है। तो ये मतलब दिल्ली में बहुत ही एक अभी सिचुएशन जो है ना क्रिटिकल है और हर छोटी चीज पे आप ये कह सकते हो कि मामला कोर्ट पे जा रहा है या फिर मामला न्यूज में आ जा रहा है, क्योंकि बन नहीं रही है सरकारों की आपस में। और दिल्ली ऐसी जगह है जहां पे देखो Central government एंड स्टेट के बीच में बहुत ही ज्यादा सामंजस्य होना जरूरी है, तो वो वाला इशू है। एडिटोरियल है, पढ़ लेना। यहाँ पे देखिए Supreme Court Collegium gets a makeover with two new जजेस ज्वाइनिंग। वैसे आपको देखो पता है कि Collegium के अंदर क्या होता है, सीनियर मोस्ट जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट प्लस फाइव और सीनियर जजेस, सॉरी सीजीआई प्लस फाइव सीनियर मोस्ट जजेस ऑफ सुप्रीम कोर्ट, ये आपका Collegium बनाता है। लेकिन अभी ना जो हमारे डी वाई चंद्रचूड़ साहब के अंडर में जो Collegium है ना, इसमें देयर विल बी सिक्स मेंबर्स। क्यों, मैं भी इसको बताऊंगा। फुल नाम क्या है इनका, धनंजय यशवंत चंद्रचूड़। अब देखो छह जजेस क्यों रहेंगे, क्योंकि देखिए अभी इनका टेन्योर ना काफी लंबा है और उसके बीच में काफी सारे जो हैं जजेस रिटायर हो जाएंगे। तो उसका एक ऐसा प्रोसेस है कि भाई Collegium के अंदर वो बंदे रहें जो next on the line of CJI रहें, तो उसको बैलेंस करने के लिए यहाँ पे छह मेंबर रहेंगे। ऐसा ये नहीं है कि पहली बार ऐसा हुआ इस टेन्योर में, ये पहले भी हो चुका है। ड्यूरिंग थर्टी सेवेंथ सीजीआई के जी बालकृष्णन जब थे तब ये चीज देखने को मिली थी। ठीक है, अब Collegium कैसे वर्क करता है, क्या है, ये हमने देखो पहले भी किया हुआ है, आपको याद होगा फर्स्ट जज केस, सेकंड जज केस, हमने सारी चीज़ें देखी थी। फिर एनजेसी के बारे में देखा था जब आई थी। अगर आप लोगों ने सेशन नहीं देखा है तो 18 जनवरी 2023 का CLAT point का the Hindu सर्च कर लीजिएगा, उसमें आपको Collegium क्या है, कैसे है, ये सारी चीज़ें पता पड़ जाएगी। देखो एक चीज़ मैं आप लोगों को ना बहुत सिंपल शब्दों में समझाने की कोशिश करता हूँ। Collegium का क्या डिसीजंस बाइंडिंग होता है गवर्नमेंट के ऊपर, या गवर्नमेंट चाहे तो कोई नाम रिकमेंड कर सकती है? तो जवाब है देखो Collegium का नाम बाइंडिंग होता है। Collegium अगर कोई नाम रिफर करती है गवर्नमेंट को तो गवर्नमेंट ज़्यादा से ज़्यादा ये कर सकती है कि हाँ भाई आप एक बार और रिकंसीडर करो, इस नाम में हमें ये ये इशू लग रहा है, आप रिकंसीडर करिए, हमें नहीं लग रहा कि ये बनने चाहिए। अगर उसके बावजूद भी Collegium उन नामों को आगे बढ़ाती है तब सरकार को उनको अपॉइंट करना ही पड़ेगा। सरकार ज़्यादा से ज़्यादा ये कर सकती है कि अपॉइंटमेंट में डिले कर सकती है, तो ये सरकार काफ़ी बार करते हुए देखी गई है। बट Collegium ने जो रिकमेंडेशन करी है सरकार उसमें अल्टर नहीं कर सकती है, ये ध्यान रखना, ठीक है। चलिए इसके बाद Myanmar junta air strike kill 10 civilians, damage 11 houses. तो म्यांमार में चल ही रहा है, आपको पता ही है मिलिट्री क्राइसिस, म्यांमार की पूरी कहानी भी पता है, तो उसको रिवाइज कर लेना है यहाँ पे, ठीक है। इसके बाद है Nepal Supreme Court order government to register same sex marriages. तो यहाँ पे देखिए गवर्नमेंट ऑफ नेपाल को सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर आया है उनके यहाँ से कि भैया Same-sex marriage जो है इसको रजिस्टर करो। और ये नेपाल में हो रहा है तो इंडिया के लिए इसलिए इतना इंपॉर्टेंट है क्योंकि हमारे यहाँ भी इस चीज़ की डिमांड आ रही है कि Same-sex marriage को रजिस्ट्रेशन कराना चाहिए। क्योंकि देखो हमारे यहाँ पे पहले तो ये सब क्रिमिनल, क्रिमिनल एक्टिविटीज़ थी, जब इसको डिक्रिमिनलाइज भी किया गया तब भी मैरिज के लिए कोई कॉन्सेप्ट नहीं है। तो अभी क्या डिमांड आ रही थी कि जो स्पेशल मैरिज एक्ट है उसके अंदर पे एलजीबीटीक्यू कम्युनिटी को भी जो है शादी करने का राइट मिले, लेकिन अभी वो मामला पेंडिंग है। लेकिन ये चीज़ कहाँ पे हुई है? नेपाल में हुई है, तो इसीलिए इंडिया के लिए थोड़ी सी रिलेवेंट हो जाती है। India needs a Uniform Civil Code affirms Modi. देखो जो इससे पहले की न्यूज़ थी ना वो आज के न्यूज़पेपर की थी, अभी कल का न्यूज़पेपर हम देख रहे हैं। तो Uniform Civil Code क्या है, 19 जून के सेशन में पूरा डिस्कस किया है हमने, तो I am not going to repeat it. Modi ji ने कहा है, बहुत ही इंपॉर्टेंट ये टॉपिक हो जाता है आप लोगों के एग्जाम के लिए, यूसीसी अच्छे से कर लेना, नोट्स बना लेना। Last Chinese reporter leaves India after visa extension denied. आपको याद होगा हमने लास्ट मंथ जो है वो चाइना इंडिया का जो वीजा इशू चल रहा था उस पर किया था, वही से रिलेटेड ये आर्टिकल है। चाइना का जो लास्ट मीडिया पर्सन था ना उसका वीजा एक्सटेंड करने को इंडिया ने मना कर दिया है। चाइना के अंदर भी भारत का एक लास्ट अभी जर्नलिस्ट है, लेट्स सी अब चाइना उनके साथ क्या डिसीजन लेता है क्या करने का, ठीक है। फिर है government extend deadline for Aadhaar based payment for MGNREGAs to August 31।
मनरेगा स्कीम क्या है? Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act, जिसको हम मनरेगा भी बोलते हैं। Mahatma Gandhi national rural employment guarantee scheme is an Indian legislation enacted on twenty fifth of two thousand five. ये लीगल गारंटी मिलती है, 100 डेज का आपको एम्प्लॉयमेंट मिलेगी हर फाइनेंशियल ईयर में to the adult member of any rural household willing to do the public related unskilled manual work at statutory minimum wage. ठीक है, कौन इसके कर्ता धर्ता है? तो ministry of rural development, government of India is monitoring the entire implementation. ये एक्ट क्यों इंट्रोड्यूस किया गया था कि लोगों की जो है लाइफ है रूरल एरियाज में, गांवों में, उसको इम्प्रूव किया जा सके, उनके पास कैश पहुंचाया जा सके, उनके पास पैसा पहुंचाया जा सके, जिससे कि फिर इकोनॉमी में वो लोग भी सहयोग करें। क्या रीजन है? Bridge the gap between the rich and poor in the country. ठीक है, इसके बाद one third of the stipulated workforce must be women, ये इसका क्राइटेरिया है। Adult members of the rural household submit their name, age and address with photo to the gram panchayat. Gram panchayat registers households after making an inquiry and issue a job card. ठीक है, एक रजिस्टर्ड पर्सन जो है वो राइटिंग में अपना दे सकता है लगातार 14 डेज, वन फोर डेज लगातार जो है आपको एम्प्लॉयमेंट मिल सकती है इस स्कीम के अंदर। रेडियस जो है वो 5 किलोमीटर का है। अगर आप 5 किलोमीटर से ज़्यादा करोगे then extra wage should be paid, मतलब आप जहाँ रहते हो उससे 5 किलोमीटर में काम देना है। अगर 5 किलोमीटर के बाहर होगा तब आपको एक्स्ट्रा पेजेस, वेजेस मिलेंगे। मैंने जैसे कि आपको बताया 100 दिन का एक फाइनेंशियल ईयर में गारंटी मिलता है वर्क का कि आपको इतना तो काम मिलेगा ही। ठीक है, क्या है इस स्कीम के फायदे? तो पहला, पॉवर्टी खत्म करेगा। क्या करेगा? पॉवर्टी खत्म करने में मदद कर सकता है। ठीक है, दूसरा है भाई लोगों के पास पैसा होगा तो they can buy their food, good health and wealth being, पैसा रहेगा, हेल्थ अच्छा रहेगा, खाएंगे पिएंगे, बच्चों की पढ़ाई भी पैसा खर्च कर सकते हैं। जेंडर इक्वालिटी आएगी, जैसा कि मैंने बताया वुमेन्स को 1/3 इसमें कंपल्शन है। Decent work and economic growth, पैसा आएगा, लोग खर्च करेंगे, इकोनॉमी बढ़ेगी। Industry innovation and infrastructure and reduce inequalities. तो these are the benefits of this particular scheme and I hope you have like this session. So don't forget to like, share, subscribe the channel and जो जो भी आज ईद मना रहे हैं आप सभी को ईद मुबारक। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत। पहला तो है CGI, sorry CGM, collegium system versus जो है सीजीएम वर्सेस गवर्नमेंट जो अभी चल रहा है, एक ये देखेंगे।
दूसरा ना अभी क्राउड मैनेजमेंट पे एक आर्टिकल देखेंगे। आप अभी कुछ दिन में काफी बार आपने पढ़ा होगा कि स्टैम्पीड की वजह से काफी सारे लोगों की मृत्यु हो गई है, तो वो हम जानेंगे, ठीक है। फिर तीसरी हम जो भी इंपॉर्टेंट न्यूज आज की हैं वो हम देखेंगे। सबसे पहला आर्टिकल जो आज हम डिस्कस करने वाले हैं वो हम डिस्कस करने वाले हैं कि Collegium System वर्सेस गवर्नमेंट एक अभी टसल चल रहा है, तो ये पूरा मैटर क्या है ये हम आज के सेशन में जानने की कोशिश करेंगे। तो पहले तो देखो मैं आपको उसका कंटेक्स्ट दे देता हूं। रिसेंटली अभी कुछ दिन पहले ना आपने सुना होगा कि हमारे जो लॉ मिनिस्टर हैं उन्होंने ना सरकार को सॉरी उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को एक लेटर लिखा था जिसमें उन्होंने ये बात स्पष्ट शब्दों में कही थी कि सुप्रीम कोर्ट के Collegium System के अंदर सरकार का भी एक मत होना चाहिए, मतलब सरकार का भी कोई ना कोई रोल होना चाहिए। अभी Collegium System कैसे वर्क करता है देखिए, सुप्रीम कोर्ट के सीनियर मोस्ट जज प्लस अदर जो फोर सीनियर सॉरी सुप्रीम कोर्ट के chief justice plus other four senior जजेस का मिलके जो है वो Collegium System बनता है, ठीक है। इनके द्वारा सरकार को नाम रिकमेंड किया जाता है और सरकार को इनके नाम रिकमेंडेशन को आगे प्रेसिडेंट के थ्रू अप्रूवल के बाद अपॉइंट करना होता है। यहां पे सरकार चाहे तो एक बार ये कह सकती है कि भाई कोई नाम उन्हें पसंद नहीं आया है तो वो Collegium System को बोलेगी कि आप इसको रिकंसीडर करिए, बट अगर Collegium System ने फिर से उस नाम को आगे फॉरवर्ड कर दिया तब सरकार कुछ नहीं कर सकती है, उनको उस नाम के साथ आगे बढ़ना होगा। तो फिलहाल Collegium System ये है। हमारा कॉन्स्टिट्यूशन इस मैटर पे क्या कहता है, तो देखिए आर्टिकल 124 हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन का है वो कहीं ना कहीं इस बात को बताता है, सुप्रीम कोर्ट से डील करता है। तो चलिए इसको भी देखते हैं, एक बार मैं आप लोगों के लिए स्क्रीन सही कर दूं, हाँ ठीक है। तो देखिए सबसे पहले आर्टिकल 124 को मैं रीड कर देता हूं, आपको उसी से चीजें क्लियर हो जाएंगी। There shall be a Supreme Court of India constituting a Chief Justice of India until Parliament by law prescribes a larger number of more than 7 other judges. तो ये देखो क्यों 7 लिखा हुआ है कि जब हमारा कॉन्स्टिट्यूशन आया था ना तब बेंच की स्ट्रेंथ ये होती थी, आज की डेट में कितनी है कमेंट सेक्शन में बताओ। दूसरा यहां पे ये लिखा हुआ है कि एवरी जज of the Supreme Court shall be appointed by the president by warrant under his hand and seal after. यहां पे ये वर्ड बहुत बड़ा है, कंसल्टेशन, और ये वर्ड अभी आगे आपको समझ में आएगा कि क्यों इतना बड़ा है। यहां पे कहने का मतलब ये है कि भाई प्रेसिडेंट को कंसल्टेशन के साथ अपॉइंटमेंट करनी है, ये बात लिखी हुई है। बट इस कंसल्टेशन वर्ड को ना बहुत अलग अलग तरीके से इंटरप्रिटेट किया गया है। अब इसी को लेके सारा बवाल है। यहां पे कुछ लोग कहते हैं कि जो कंसल्टेशन का मतलब है वो सिर्फ ये है कि भाई आपको पूछना है, बट आप बाध्य नहीं हो जाते हो, प्रेसिडेंट बाध्य नहीं हो जाता है, गवर्नमेंट बाध्य नहीं हो जाती है जो सुप्रीम कोर्ट के जजेस के रिकमेंडेशन से। वहीं कुछ लोग कहते हैं कंसल्टेशन का मतलब है कि भाई वो जो कह रहे हैं वही सुनना है। अब इस मैटर को थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं।
देखो 1950 जब से हमारा देश आजाद हुआ था तब से हो क्या रहा था, तब से ये हो रहा था कि भाई सरकार जो है वो आपकी पूछती आ, कोर्ट से, सुप्रीम कोर्ट से, और कुछ नाम जो आते वो सुनती, लेकिन सरकार को जो फाइनली नाम सही लगते वो उन नाम को अपॉइंट कर देती। इसके बाद 1981 में फर्स्ट जज केस आया। क्या नाम आया? फर्स्ट जज केस। इस केस का नाम है SP Gupta versus Union of India. ठीक है, मैं फिर से बोल रहा हूं, फर्स्ट जज केस आया जिसका नाम है SP Gupta versus Union of India, 1981 का ये केस था। इसके अंदर सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि जो कंसल्टेशन वर्ड है ना आर्टिकल 124 में, इसका मीनिंग बस पूछना है, बट इसका मतलब ये नहीं है कि उस रिकमेंडेशन से प्रेसिडेंट एंड गवर्नमेंट बाइंड हो जाती है। फिर देखिए क्या हुआ, 1993 में सेकंड जज केस आया जिसका दूसरा नाम था Supreme Court Advocates on Record Association versus Union of India 1993 case. इस केस के अंदर सुप्रीम कोर्ट एक नया कहानी लेके आती है या नई स्टोरी क्रिएट होती है। कहानी इन द सेंस कि एक नई चीज आती है, एक नई थ्योरी आती है। सुप्रीम कोर्ट कहती है कंसल्टेशन का मतलब यह है कि सुप्रीम कोर्ट जो कहेगी वो आपको इनडायरेक्टली मानना पड़ेगा। And if I am not wrong, CJI plus three था या टू था, ये चेक कर लेना। आई थिंक uh, दो था, सीजीआई प्लस दो सीनियर मोस्ट जजेस जो हैं वो जो नाम रिकमेंड करेंगे वो नाम कहीं ना कहीं बाइंड हो जाएंगे गवर्नमेंट पे और गवर्नमेंट को उन नाम को आगे बढ़ाना पड़ेगा। फिर देखिए क्या हुआ, प्रेसिडेंट ने 1998 में आपकी कोर्ट से फिर से रिकमेंडेशन मांगी, पूछा कि भाई आ, क्या आपको क्या लगता है, आपका क्या ओपिनियन है। तो थर्ड जज केस के अंदर जो है यहां पे आया कि CJI plus four other senior जज। मैंने क्या बोला, यहां पे सीजीआई प्लस दो था या तीन था, चेक कर लेना, वैसे 99% दो था। फिर 1998 में यहां पे बोला गया सीजीआई प्लस फोर अदर जज जो हैं ये जो नाम रिकमेंड करेंगे वो नाम गवर्नमेंट पे बाइंड हो जाएगा। ठीक है, फिर देखिए 2015 में क्या होता है, बीजेपी सरकार सत्ता में आती है, पूर्ण बहुमत के साथ सत्ता में आती है, और वो लोग ये सोचते हैं कि चलो ये सही समय है, यहां पे सुप्रीम कोर्ट की जो काइंड ऑफ एक कह सकते हो कि Collegium System की आपस में ही डिसाइड हो जाता है कि कौन जज बनेगा क्या बनेगा, इसको खत्म करते हैं और स्थापना करी जाती है किसकी, नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन। ठीक है, एनजेएसी की स्थापना होती है। अब एनजेएसी कैसे आती है, इस पर भी कभी-कभी क्वेश्चन आ जाता है। 99th constitutional amendment with the constitution, ठीक है, 99th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट आया था हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर, जिसके बाद एनजेएसी की स्थापना करी गई थी। पर जैसे ही एनजेएसी आया था, फोर्थ जज केस के अंदर जो 2015 में ही था, उसी में सुप्रीम कोर्ट ने इसको स्ट्रक डाउन कर दिया था, एनजेएसी को स्ट्रक डाउन कर दिया था। देखो एनजेएसी भी अपने आप में एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, आपके एग्जाम में इस पे भी क्वेश्चन बन सकते हैं। तो एनजेएसी क्या है ये मैंने आपको बताया, थोड़ा सा पहले एनजेएसी के बारे में जान लेते हैं, फिर वापस से आ जाएंगे टॉपिक के ऊपर। Composition of NJAC, Chief Justice of India as the ex officio chairperson, ये कहा गया था। दो सीनियर मोस्ट सुप्रीम कोर्ट जज as ex officio member. Ex officio का मतलब चाहे वो कोई भी हो, ये फिक्स रहेगी ये पोस्ट। एक्स ऑफिशियो का मतलब क्या होता है कि बंदे के नाम से मतलब नहीं है, वो पोस्ट से है, जो भी वो दो सीनियर जज होंगे वो वहां पे आ जाएंगे। The union minister of law and justice as ex officio member. फिर यहाँ पे two eminent person from civil society to be nominated by a committee consisting of the Chief Justice of India, Prime Minister of India and the leader of opposition in the Lok Sabha. One of the eminent person to be nominated from SC, ST, OBC, minorities and women. तो ये एनजेएसी की स्थापना करने की बात करी थी, जिसके बारे में मैंने आपको डिटेल में बताया। इसको सुप्रीम कोर्ट ने 2015 में स्ट्रक डाउन कर दिया। उन्होंने कहा कि कंसल्टेशन का मतलब ना हमारी इंडिपेंडेंस है और आप जो है उसके ऊपर इंटरफेयर नहीं कर सकते हो। तो ये चीज हमने समझी। अभी देखो प्रेजेंट में क्या मैटर है। प्रेजेंट में देखो मैटर मैंने आपको बताया कि हमारे लॉ मिनिस्टर ने लेटर लिखा है सुप्रीम कोर्ट को कि भाई गवर्नमेंट का भी इसमें कुछ से होना चाहिए, जो भी जजेस आप सुप्रीम कोर्ट में अपॉइंट कर रहे हो। सिर्फ यही नहीं है, देखो और भी प्रॉब्लम है। दूसरी प्रॉब्लम क्या है कि अभी ना Collegium System ने गवर्नमेंट को कुछ नाम भेजे हुए हैं जो उनको अपॉइंट करने हैं, और यहां तक चल रहा है कि हम कंटेम्प्ट प्रोसीडिंग स्टार्ट कर देंगे अगर आप इन नाम को आगे नहीं बढ़ाओगे। देखो मैंने क्या बताया था, Collegium System अगर कोई नाम सरकार के पास भेज देती, सरकार के पास क्या ऑप्शन है, आप वापस से रिकंसीडर कर लो Collegium System. बट अगर Collegium System उस नाम को रिकंसीडर करके भी वही नाम भेज देती है तो सरकार को उन बंदों को अपॉइंट करना ही पड़ेगा। सरकार यहाँ पे बहुत सारी सरकार, ऐसा नहीं कि सिर्फ अभी गवर्नमेंट ही कर रही है, पहले की भी गवर्नमेंट ये करती थी कि जब उनको कोई नाम सही नहीं लगते थे तो वो प्रोसेस को डिले कर देती थी, अपॉइंटमेंट ही नहीं करती थी, तब तक वो सामने वाले बंदे रिटायर भी हो जाते थे बहुत सारे। तो यहाँ पे सरकार को अभी डांट भी पड़ रही है सुप्रीम कोर्ट की कि आप इन नाम के साथ आगे क्यों नहीं बढ़ रहे हो। तो ये दो तीन ऐसे कारण हैं जिसकी वजह से अभी ये बहुत न्यूज में है, और the Hindu ने इसको कवर नहीं किया था, लेकिन इंडियन एक्सप्रेस में डिटेल में कवर था, तो आज हमने इसको देखा। अब आप ये बोलोगे कि सर आप ये कह रहे हो Collegium System को चेंज कर दिया जाए, बट इसको क्यों कर दिया जाए? कल को सरकार इंटरफेयर करेगी तो फिर वो उनकी मनमानी से आएगा, फिर जजेस तो उनकी मनमानी से चलेंगे। तो देखो ये बात नहीं है कि सरकार को इंडिपेंडेंस दे दी जाए जजेस बनाने के लिए, लेकिन ये जरूरी है कि गवर्नमेंट कौन है, वो जनता की रिप्रेजेंटेटिव है, उनका भी उसमें से होना चाहिए। आप ऐसी बहुत बार चीजें न्यूज में पढ़ोगे, इसको इस, इस हेडिंग को पढ़ लो, ठीक है।
सुप्रीम कोर्ट के मौजूदा 27 जजों में से 6 के पिता भी रह चुके हैं जज। ये तो पास्ट की एक न्यूज है, बहुत पुरानी। आप अगर सुप्रीम कोर्ट के जजेस की लिस्ट खोलेंगे ना, आपको बहुत बार ऐसा देखने को मिलेगा कि या तो उनमें से जजेस के फादर जज थे, या जो बच्चे हैं उनके फादर बहुत एमिनेंट लॉयर्स थे, या बहुत बड़े-बड़े लॉयर जो जज बन जाते हैं। तो ये जो चीज है ना, ये काफी क्वेश्चन में आती है। अनकॉन्स्टिट्यूशनल एंड ऑटोक्रेटिक है, अपने मर्जी से चल रहा है, अ, सुप-, अ, मतलब ये तथ्य दिए जाते हैं जो लोग ये कहते हैं कि Collegium System गलत है। पहला ये बोला जाता है कि असंवैधानिक है, अपने मर्जी से कर रहे हैं, अनडेमोक्रेटिक है, जनता का जो रिप्रेजेंटेटिव उनका कोई से ही नहीं है, ट्रांसपेरेंसी नहीं है, जो वो डिसाइड कर देते हैं अपने हिसाब से डिसाइड कर देते हैं।